हलो गुड मॉर्निंग आज हम विसे हिंदी में पार्ट छे नियाए जो है वो देखने वाले हैं तो पार्ट शुरू करते हैं कि इस कहानी में चातूर्य की बात है एक मित्र यात्रा पर जाते वक्त अपनी सोना मोहरे मित्र के हाँ तेल के डिब्बे में छुपा के ले जाता है यात्रा के वापस आने पर उसे अपनी मोहरे नहीं मिलती वकाजी से फर्यात करता है अंत में हसन नाम का एक लड़का अपनी चतुराई से सच्चय न्याई करके अलिक फाजा को मोहरे वापस दिलवाता है यह रोचक कहानी न्याई और बुद्धी मत्ता की एक जलक देती है तो हम यह जो पाठ है वो यहाँ पर सुरू करते हैं यह जो पाठ है वो एक कहानी के रूप में है अबर पुराने जमाने में इराक की राजधानी बगदाद में एक व्यापारी रहता था नाम था उसका अलिक फाजा लेके एक समय नी अंदर इराक नी जे राजधानी छे जेने बगदाद के वा मावे छे तिया एक वेपारी रहतो हतो जेने नाम हतो अलिक वाजा व्यापार करते करते जब उसके पास एक हजार सोने की मोहरे इकठे हो गई तो वो उसके उससे उसने मक्का सरीफ की यात्रा का निश्य किया वो जे व्यापारी हतो ते व्यापार करता करता एनी पास से 1000 जेटली सोनानी मोहर भेगी थाई छे त्यारे विचारे छे कि मारे अवे मक्का सरीफ नी आत्रा पर जवू जोई ए तो चुकी वा अकेला रहता था उसने अपनी जमा पूजी अपने मित्र के हां रखने का निश् मारा मित्र ने त्या एने साचवा माटे मुकी दो यात्रा के खर्श के लिए उसने 500 मोहरे अलग रखली फिर एक घडे में बची हुई मोहरे डाल कर तेल भर दिया शुकरे छे एने यात्रा करवा माटे जवानू हतू मक्का सरीफ तो तेना माटे 500 मोहरे मादी लए ले ले हाँ 500 मोहर उसमें से ले लेता है पची सुकरे छे एजे बाकी नीचे सोना मोहर होई छे ते एक माटला मा मुकी दे छे अने इने उपर तेल भरी दे छे अने पची एना मित्र ने त्या मुकी आवे छे अलीख वाजा पडोस में अपने मित्र वाजित के घर गया अलीख वाजा सुकरे छे पोतानों मित्र जे बाजूमा रेतो होई छे इनुन नाम वाजित होई चे तिना त्या जाई छे उसको अपनी यात्रा के बारे में बताया और कहा यह तेल का घड़ा में आपके घर रख कर जाना चाहता हूँ यह सु कही छे कि हूँ एक यात्रा पर जई रहे हो चूँ तो आजे तेल नो जे घड़ों छे हूँ तारा त्या मुकी ने जवा मांगो चूँ मक्का से लोटकर ले लूँगा कि यानी कि हूँ मक्का ती जारे वापस पाच्वावीस जारे हूँ लई लई लईस वाजितन आपने ता खाने की चावी उसे देते हुए कहा कि आप अपना घड़ा ता खाने में रख आईए और जब आप लोटे तो उसी स्थान से ले लीचे ये खाने एकलेूम अब बनावा मावे छे ता खाने आपना घड़ा ता खाने में रखाइए और जब आप लोटेंगे तो उसी स्थान से ले लीचेगा रबर एम के चे के जे यह अपणे रूमनी नीजे बना all जे रूम चै अने चावी पने आपी देछ अने जया रहे तो तुँआ यात्रा करेंगे 25 त्या रहे तो तुआ पाझू त्यां थी लइ लेजे जातेद लई लेजे अलिक वाजा घड़ा रकर यातरा के लिए निकर गया अलिक वाजा जञते अने बतावील वाजीदे बतावीली जग़्या पर घड़ो हमुपी आवे छे अने पछी त्या Button ये याधरा माटे निकली जाए छे एक दिन वाजीद के घडर दावद थी तरा तरा के पक्वान बनाते हुए तेल खतम हो गया रात का समय था सुधाई चे एक दिवस के वाजितना घरे जे अलिक वाजानों मित्र हतो जेना त्या अलिक वाजाय घरों मुक्यों हतो तेने त्या दावत एटले के सुधाई चे एक भोजन संबारम राखवा मा आवेलू होई चे त्या सुधाई चे अने त्या घणा बजात अलग अलग प्रकाना पक्वान बनावे चे वाणगियों बनावे चे निरातनों समय होई चे वाजित की बीवी अपना सिर्खुझलाने लगी सुधाई चे टेल पूरू थे जए जहे अवे विचार मा आवी जए चे क्या वे शुक करू तेल तो पूरू थे गयो चे तभी उसे अलिख वाजा के तेल के घड़े की याद आई एटला मा यह एने सुधाई चे के अलिख वाजा एमना घड़े घड़ों मूक्यों आ आज राथी आकर तो तेल नहीं मांगेगे यहनी कि अली ख्वाजा आज रात्रे जावी ने तो थेरी तेल मांगवा लाग से तेओ बीवी की बाद सुरकर वाजी तेह खाने में गया जब घड़े की सील खोल कर तेल निकालने लगा तब घड़े में से सिको की आवाज आई सुथाई छे के पोतानी बीवी एड़े के पत्नी निवाज सामड़ी ने वाजी तेह खाना तरफ जाई छे अने तिया जे घड़े होई छे तेनू जे धाकन होई सिबी तेल एट लेके एनू ढ़ाखन जे खोल ले छे औने इमातिसू करवेचे तेल जे बीजावासं मां काटवा मानडे jetzt त्यारे जे घड़ो जे आरे मांको करे छे तिहमातिसू आ जे मानीची सिक्कान माज आवाज आवे छे उसे लगा कि घड़े में तेल के नीचे कुछ है इसलिए उसने दूसरे बर्तन में सारा तेल निकाल दिया उसने देखा कि घड़े में तो 500 सोने की महरे थी और जोई उके घड़ानी अंदा तो 500 जिटली सोनानी महर सोनाना सिक्काओ हता उसने अपनी तीजोरी में छिपका रक दिया और तेल लाकर बीवी को दे दिया बीज़ा दिवेसु करेचे बजार माधी नवू तेल लई आवे चने घड़ा माँ पाचु भरी देचे उसे वैसे ही सील बंद कर दिया जैसे की ख्वाजा अले ने किया था ये वीज रिते येनों धाकन बंद करी देचे जे वी रिते अली ख्वाजा ये करियो हतु कुछ दिनों के बाद ख्वाजा मक्का की यातरा से वापस आया घर में अपना सामान रख करवा सीधा वाजित के घर गया और अपनी यातरा की सारे बाते बताई फिर तेल का घड़ा ले करवा घर आ गया सुदाई छे थोड़ा दिवे सुपा ची अलीख वाजा जेचे मक्कानी यातरा पूरी करेने पोताना घर आवे छे तो घर में अपना सामारा करवा सीधा वाजित पोताना गर मां मुके जने सिधा वाजित ना घरे जाये छे जीवन नी जमा पूजी याती इतला माटे जल्दी थी जल्दी पोता ना घरे लावानी इच्छा रागतो हतो अपनी यात्रा की सारी बाते बताई पोता नी यात्रा नी बधी वातों करेजे फिर तेल का घडा लेकर वा घर आ गया पोता इने जे शफर करेऊ हतो एना विसे बधी वात जणावे छे ने पोते पजी तेल लोजे घडो होई छे एला इने पाचो आवी जाई छे जब उसने घडे का तेल निकाल कर देखा तो उसके पेरों से तले जमीन ही खिशक गई पराबन इतारत जे शोना नी मोहरे माधी काडवा जाई छे पराबन इमा तेल काड़ी नाखे जे मा कसी नकसू नाती होतु तो एना पग नी नीचे ती यह लागे के कोई आखी जमीन आखी प्रिथ्वी खसी गए होई यह उने लागे छे वह सीर पकड़ कर बैड़ कया क्योंकि घड़े में ही एक भी सोने मोहर नई थी यह मातु पकड़ी ने बेसी जाए कि हवे सूथ हसे यह चिंता मा पड़ी जाई छे अने केमके एनी अंदर इना घड़ा मा एक पन सोना ना सिक्का हता नई वह सोचने लगा अब क्या किया जाए अने विचारा मांडे चावे इस तुँ करवू जोई है वह उल्टे पाँ वाजित के घर गया और अपनी मोरे मांगने लगा ए उन्दाज पगे पोता ना वाजित ना घरे जाई छे अने सोना नी मोहर मांगवा मांडे छे वाजित ने कहा कि सील बंद तेल का घर आपको उसी सांसे मिला जहाँ प्रक कर गये थे वाजित त्यारे केई छे के तुछे जेवीरिते सील बंद यानी के बंद कर अ当 गयो है तो ये पैक करी न गयो है तो ए वीजरिते ये तिया मुकेल होते ये तुछे मैंने तो उससे ह भी नहीं लगाई कि मैंने तुन यहने हाथ पण न थी हुगाव्यों मैं कैसे मान लू की उसमें सोने की महर थी में क servi पर दोनों मित्रों में कहा सुने होने लगी बने मित्रों चे ए धोड़ी वात वात नी अंदरे लोको जगडवा माणने चे दोनों का जगड़ा सुनकर आसपास की लोग इकठे हो गये वह पर अवे थोड़ी थोड़ी वात है मोटों जगड़ा मा फरिवर्ति थाई जाए चे इतला माटे त्या आसपास ना लोको त्यां बदा भेगा थाई जए जए उन्होंने जब जगड़े को बढ़ते हुए देखा तो ख्वाजा से कहा कि आप काजी की अदालत में जाईए वही आपके जगड़े को मित्टा सकता है त्या आए बदा जे लोको भेगा थाई आए तेमादी कोई केज है केता में काजी पासे जाओ काजी नी अदालत मा जाओ एज तमारों जे जगड़ों जे एने ए सारू करी सक्षे मनलब तमारों जे जगड़ों जे इनू निवारन करी सक्षे ख्वाजा ने काजी की अदालत में अपनी बात रखी परन्तु पक्के सबूतों के अभाव में उसे वहां से निरास लोटना पड़ा परन्तु परन्तु पक्के सबूतों के अभाव में उसे वहां से निरास लोटना पड़ा तब उसने बगदाद के खलीफा के हाँ अपील की और न्याय मांगा येना पची एसु करे छे बगदाद जे छे त्याना खलीफा होई छे तेमने त्या एसु करे छे अपील यानिकी न्याय मांटे ने मांग करे छे खलीफा ने उसकी अपिल स्विकार कर ली खलीफा ने सारे मामले पर विचार करने के लिए कुछ समय चाहा तीकेए छे कि आतारू जे आजे समय स्याचे इना वाटे मारे विचार करो पड़से के वी रिते ने एनू निवारन लईयाओ बरब एटला माटेसू करें छे थोड़ो समय मांगे छे एक सब्ता के बाद सुनवाई के लिए दिया गया है यानिकि एक सब्ता लेगे इक अठवड़िया पछी एनो जे निवार अन्चे एल लईया उसे क्वाजा और वाजित का किश्या अब प्रख्यात हो गया अवेतर सु थायू क्वाजा ने वाजित नो जे आजे सामस्या हती ए आखा गामनी अंदर खबर पड़ी गे गामा एक प्रख्यात थाई गया खलीफा एक दिन अपना भेस बदल कर सहर में घूम रहे थे तबी उन्हो उने कुछ लड़कों को न्याया लएका खेल खेलते हुए देखा खलीफाजे चे एक गिवस वेस पड़्टो करी ने ये सु करता हाता पोता नो जे राजी हतु त्यां आम तें जई रहा हाते ब्रबन मुलाकात लेता हाता त्यां इमने जोयू के कितलक बाड़को अदाल आ जेता पड़े घर घर रमता होई है प्रबर चोर पोलीस रमता होई है एवी जरीते बाड़को पण न्याया लएनो खेल रमी रहा हता वह छिपकर उनका खेल देखने लगे उन्हें लगा कि जो लड़का न्याया दीज बना है वह समझदार है त्याना चे छोक्राओ छे रम चोक्रों न्याया दीज बने होचे एक खुप समझदार लागे छे वह जीस तरह न्याय कर रहा है बिलकुल ठीक है प्रबर ए चोक्राओनी रमत छुपाईने जोई रहा हता इसलिए उन्होंने उस लड़के को अपने पास बुलाया और उसका नाम पूछा प्रबर ए चोक् समझदार लागे इटला माटे सु केछे एने बोलावे चे पोतानी पासे अने पूछे छे लड़के ने कहा मेरा नाम हसन है येनू नाम पूछवा परे केछे के मारू नाम हसन छे खलीफा ने कहा मैंने तुम्हारा खेल देखा तुम बहुत समझदार हो कल हमारे दर्बार म समझदार लागे चे अगले दिन खलीफा के दर्बार में अलिक वाजा वाजित और हसन उपस्थित हुए अलिक वाजाने वाजित अने साथे पिलो जे नियायाधीस बनेलो छोकरो एपन हसन ए उपस्थित थाई छे खलीफा ने हसन से कहा कि तुम इन दोनों के जगडे का कुस्सा सुनो और बताओ कि इन में से कौन सच्चा बोल रहा है शुकी तुम खलीफा है कि जो तुम आ बन्यों जगडानों जे आखी कहानी छे तुम यहने सांबड जिवारता छे नी तुम अने पछी तुम मने के क्या बन्यों माथी कौन साच्चु छे अने कौन जुट्टु छे हसने दोनों की बाते ध्यान से सुनी फिर उसने दो तेलीओ को बुलवाया शुकरे छे हसने बन्यों नी बात सामड़े छे फिर उसने दो तेली येटले के जे व्यापार करता होई छे तेल काटवानों तेनू वेचान करवानों प्राबर तेने सुकेवामा उसे तेलीओ प् पुराना है एक गड़ानी अंदर तेल जे चे एक इटलू जूनू छे दोनों तेली उने बारी-बारी से तेल को देखा सुंगा और चखा ब्राबर केमके एटलो उच करवाद ये लोकों ने खबर पड़ी जती होई के केमके एमनो एक बिजनेस होई व्यापार होई एटला माटे एमने बधी वस्तूनी खबर पड़ से ए तेल ने जुए छे सुंगे चे आने इने चाखे पन छे फिर अपना ने न पूरानू छे एना ती वधारे नई तेलियो की बाज सुन कर वाजित तो घबरा गया जे तेलियो आवेला हता तेनी बाज सांबड़ी छे क्या तो तेल तो खाली 2 माईना जूनू छे तो एनी बाज सांबडी ने जे वाजी जतो ए घबराई जाई छे अलीक वाजा खुष प्रोकर बोल पड़ा हुजूर्ट मैं तो 6 माईने पहले मक्का की यातरा करने गया था। अलिख वाजा जणावेचे के एतो छो माईना पेला जे मक्कानी यात्रा माटे गयो हतो तो तो तेल्बिये ने छो माईना पेला जबारी हुआ से अन्ने आ बाद थी बधाने त्यां बद्दा उपसित बद्दा जे लोकोंने सचाई जे हती ती खबर पढ़ी जाए छे खलीफा को न्याई के लिए सबूत मिल गया अने खलीफा जे जे न्याई करी लए हता एवने जे सबूत जोतु जुझे शाक्षे जोतु हतो ए मड़ी जाए छे खलीफा ने हसन को धन्यवाद दिया और वाजित से कहा की आपने अलीक वाजा के घड़े से तेल और मोहरे निकाली हैं रबर अने खलीफा हसनो धन्यवाद करें छे अने वाजित थी कहें छे कि तमें जे छे ए जे घड़ानी अंदर तेल अने मोहर जे हती ते तमें काडी छे आप उन्हें वापिस कीजिए और चोरी और विश्वास घात के अपरात की सजा भुगदिए ब्रबर तमें एने वापस करी दो एने पाचा परत करी दो आने चोरी जह करी चे तमें अने वीजु के तमें विशवास घात करी थमारा मित्र जिमने हसन हातो इनाना चुक्रा ने खणू बदू इना माप्यू अने जवादी देना खूब वखाण करिया। खलीप आके दरबार में उपसी सबी लोगोंने हसन की सूझ पूझ और नियाय की बूरी बूरी प्रशन शा। रबर्त ये नियायालाईनी अंदर जिटला भी उभा हाता ये सबानी अंदर जिटला भी लोगों त्यां उपसी देता ये बद्धा है तो हसन नी जे समझदारी ने देखाडी तेना खूब खूब वखाण करी रहा हाता। तो आजे आ पार्ट जीचे ये ये पूर्ण थाईचे। जरे नेक्स्ट पार्ट नी अंदर हुँ तमने येना सब्दार्थ अभ्यासने स्वाध्याईना प्रशनों समझावीज। ठेंक्यू।